गुड आर्श। रस्ट आज हम आपका इंगलिश बुक में पेज 18 करेंगे इसमें आपको नाउन के बारे में समझाया हुआ है नाउन क्या होते है किसी भी प्रसन थींग के नाम को क्या बोलते हैं noun बोलते हैं कोई person हो, कोई thing हो, कोई शहर का नाम हो, कोई वस्तु का नाम हो, तो उसको आप क्या बोलेंगे? इन्दी में संघ्या बोलते हैं उसको English में noun बोलते हैं हिंदी में संघ्या ठीक है circle the noun इसमें आपको जो noun है उसको circle करना है Harry has a colorful kite इसमें Harry किसी का नाम है इसको आप circle कीजिए kite कोई thing का नाम है इसको आप circle करेंगे next he wrote a blue war a blue shirt and a black pant तो इसमें आपकी shirt और pant ये क्या है noun this is a new pencil and rubber तो इसमें आपका pencil और rubber ये क्या है noun the child is playing in the park तो इसमें park क्या है noun और child भी क्या है यहाँ पे noun the baby is asleep in her bed तो यहाँ पे जो bed है ये noun है और baby भी आपका noun है next में आपको क्या करने है choose the correct word side में आपको word दी हुए है उनकी help से आपको ये blanks बरने है squirrels live in गिल हैरी कहां रहती है trees पे तो इसमें आप क्या लिखेंगे trees next harry wants to fly his harry wants to fly wants चाहना fly उडाना harry क्या उडाना चाहता था kite तो यहाँ पे आप क्या लिखेंगे kite next des begin to cry cry क्या होता है rona begin शुरू करना rona किसने शुरू किया था harry ने तो क्या लिखेंगे आप harry the desk climbed up the tree climb क्या होता है चड़ना tree क्या होता है paid paid पे कौन चड़ा था squirrel तो यहाँ पे आप क्या लिखेंगे squirrel he walked dash home forest वो चला किदर चला home की तरफ यह forest होता है harry कहाँ चला था home तो इसमें आप क्या लिखेंगे home next question में आपको noun लिखे और यह blanks परने है it is a sunny day he is a good he boy the kite is up in the kite कहाँ उडाते हम sky में तो sky भी आपका क्या है noun this is a tall tall यह tree दिखाये हो है तो यहाँ पे आप क्या लिखेंगे tree the dash are playing खेल रहे हैं कून खेलते हैं बच्चे तो क्या लिखेंगे आप children ओके यह page आपको book में feel करने है जोका में गये थोगं एक slब